इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स से कैसे डील करें, कैसे निकलें? सबसे पहले तो ये जो नामकरण संस्कार कर देते हैं हम लोग ना अपने अंदर की अंदर की चीज़ों का, अपने mind का, अपने बिहेवियर का, उससे बचें। नाम डॉक्टरों को या साइकोलॉजिस्ट को रखने दें, आप ना पकड़ें। ये उन्होंने अपने लिए किया है, अपने आसानी के लिए। जैसे आप किताबों के सेक्शंस को लाइब्रेरी में अलग अलग रखते हैं, फिलोसफी की बुक अलग रखते हैं, साइंस की बुक अलग रखेंगे, Business की बुक अलग रखेंगे, वो इसलिए ताकि आप उन बुक्स को निकाल सकें आसानी से। ऐसे ही लोग आपको हो सकता है टैग करेंगे कि तुम्हारे अंदर इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, तुम्हारे अंदर में बिहेवियर कॉम्प्लेक्सिटी है, या तुम्हारे अंदर में कोई और चीज़ है। बट आप जब पर्सनली अपने लिए ये सोचना शुरू कर देते हैं कि मेरे अंदर में एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स है, तो आप ये बिलीव करना शुरू कर देते हैं कि आप इंफीरियर महसूस कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप देखें, ऑब्जर्व करें अपने आप को एक एक लाइफ स्पैन में, तो बहुत से लोगों से हम सुपीरियर महसूस करते हैं। मेरे घर में कितने लोग आते हैं सुबह से लेकर शाम तक, मजदूर आते हैं, मेड सर्वेंट्स आते हैं, बच्चे आते हैं, बहुत से बड़े-बड़े ऑफिसर्स आते हैं, बहुत से लोग डॉक्टर्स आते हैं, बहुत से बिजनेसमैन आते हैं। और मैं देखता हूँ बहुत से लोग मुझसे फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा वेल ऑफ हैं, लेकिन किसी और एस्पेक्ट में वो लोग मुझसे कम हैं। तो आप अपने आप को किस चीज़ के लिए इन्फीरियर महसूस करते हैं? हम लोग जब इन्फीरियर बोलते हैं तो किस चीज़ का कंपैरिजन कर रहे हैं? एक ओवरऑल समरी कभी कोई इंसान का बन नहीं सकता है। आप ही नहीं बोल सकते हैं कि उस आदमी का पैसा, उस आदमी का बिहेवियर, उस आदमी का नाम, उस आदमी का सेल्फ रिस्पेक्ट, जो कुछ भी है, सब मिला करके एक रिजल्ट आपको मिला है, और उस एक रिजल्ट को मेरे एक रिजल्ट से, समरी से कंपेयर करूँगा तो मैं इन्फीरियर महसूस कर रहा हूँ। ऐसा होता नहीं है। ये केवल हमारे मन की एक भाषा है, और वो भाषा भी पता है क्यों है? क्योंकि हम दूसरे से अपने आप को सुपीरियर महसूस करना चाहते हैं। अंदर से डर लगता है, अंदर से हम लोग हमेशा एकदम कांपते रहते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि चीज़ें मुझे ख़त्म कर दें, डिमोट कर दें। और इसीलिए हम इस अंदर की दौड़ में रहते हैं कि सामने वाले से सुपीरियर महसूस करें। तो सबसे पहले अपने आप का नामकरण संस्कार, जो नेमिंग कर देते हैं कि इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स बना देते हैं खुद को, तब कैसे निकल के आएंगे उसमें से? अपने mind को सिंपल तरीके देखिए। आप कुछ करने की कोशिश करें, मान लीजिए आप अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं अपने कलीग से, और आपके कलीग को आपसे ज़्यादा आता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, एक हमारे कलीग हैं, बहुत अच्छे रेडियोलॉजिस्ट हैं, बहुत ही बढ़िया रेडियोलॉजिस्ट हैं, और मुझसे कहीं ज़्यादा उनको आता है। उन्होंने मेरे से ज़्यादा डिग्रीज ले ले ली हैं, उन्होंने मेरे से ज़्यादा पढ़ाई कर रखी है, और उनको, उनके पास ज़्यादा पेशेंट्स देखने का एक्सपीरियंस है, तो ज़्यादा जानते हैं, बिल्कुल सही बात है। लेकिन एक दिन मेरे पास वो आए और मुझसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करना शुरू कर दिया, because उन्होंने मेरे वीडियोस देखे हैं, उनको पता है कि मैं बिहेवियर और mind के ऊपर स्टडी करता रहता हूँ। तो उन्होंने अपनी फैमिली की, अपनी वाइफ की प्रॉब्लम्स, अपने बच्चे की प्रॉब्लम, अपनी बहन की प्रॉब्लम मुझसे शेयर की। ऑलमोस्ट आधे पौन घंटे वो शेयर करना शुरू कर दिया। बहुत देर तक बात करते रहे, रात हो गई, घर आए थे मेरे पास, चाय के लिए आए थे।
और तब मुझे रियलाइज़ हुआ कि हम जिसको मानते हैं बहुत ग्रेट रेडियोलॉजिस्ट, उसका भी एक ऐसा साइड है जो बेचारा एकदम वल्नरेबल है, बहुत ज़्यादा दर्द से भरा हुआ है। तो वो आदमी अब मेरे लिए कोई डरावना चीज़ नहीं है कि मेरे से बहुत सुपीरियर है। जब आप सामने वाले को ध्यान से देखेंगे तो हर किसी के अलग-अलग एस्पेक्ट्स होते हैं। हमारे भी ऐसे ही हैं। कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो बहुत हम जानते हैं और बहुत से एस्पेक्ट्स में हम नहीं जानते हैं। अगर आपका कोई फ्रेंड, कोई कलीग आपसे ज़्यादा जानता है किसी चीज़ में, हम्बल हो जाइए, उससे पूछिए, उससे जानने की कोशिश करिए, उससे सीखिए, उससे डरिए मत। जितना आप हम्बल होंगे, जितना उससे सीखेंगे, उस नॉलेज को इकट्ठा करके आपकी जो भी सुपीरियॉरिटी या इंफीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स जिसको बोल रहे हैं, वो लैक ऑफ नॉलेज से तो आ रहा है, बढ़ा लीजिए। आपको किसी सब्जेक्ट के बारे में लगता है कि आप कमज़ोर हैं, आपको ख़राब से लगता है, बेइज्जती से लगती है, तो पढ़िए उसके बारे में, गैदर करिए। गूगल है, विकीपीडिया है, बुक्स हैं, इकट्ठा करिए, पढ़िए। और जिस फील्ड में आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है और अगर उस फील्ड में सामने वाला बहुत आगे है तो रहे आगे, क्या करना आपको? कितने क्रिमिनल्स हैं, कितने आगे हैं क्रिमिनलिज्म में, हमको क्या करना? पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिटिक्स में आगे हैं, हमको क्या करना? ऐसे ही लोगों को आगे भागने दीजिए, दौड़ने दीजिए। रेस नहीं चल रही है, उस रेस में से बाहर निकल जाइए। आप इंफीरियर इसीलिए महसूस करते हैं क्योंकि आप सुपीरियर महसूस करना चाहते हैं। जब तक रेस पे रहेंगे, दौड़ेंगे, तब तक थकेंगे, तब तक आप हारेंगे। रेस में रहिए ही मत। मैं तो अपने आप को बोल चुका हूँ, मैं किसी टाइप के प्रोफेशनल बिहेवियर या किसी टाइप की रेस में नहीं हूँ। मैं जो हूँ मैं हूँ। बहुत से लोग बोलते हैं कि आपको एक अपनी इमेज बनानी चाहिए, एक Spiritual गुरु की इमेज बनानी चाहिए, बट मैं किस लिए इमेज बनाऊँ, मैं किससे कंपेयर करूँ अपने आप को? जो जिसको करना हो उसको करें। लोग अपने फॉलोअर्स काउंट करते हैं, करिए। मुझे क्या करना है? मुझे जिस चीज़ को समझना है, जो चीज़ को जानना है, उसको मैं जानता हूँ। और उस जानने की वजह से जब मैं किसी को शेयर करता हूँ, अगर उसकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन आता है सामने वाले की या मेरी खुद की लाइफ में, वही अपने आप में एक कॉन्फिडेंस है, वही आपने आप में एक, एक खुशी है, एक, एक बेस है जिसके ऊपर मैं खड़ा होता हूँ। मुझे किसी भी तरह के नकली सुपीरियॉरिटी की ज़रूरत नहीं है कि मुझे आसपास के लोग मेरे बारे में बात करें, मेरे से इम्प्रेस्ड हों, मुझे गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कहें, और जब मैं जाऊं कमरे में तो सर नमस्ते सर कहें। वो सब चीज़ें तो सब बाई प्रोडक्ट हैं। लोग नकली दिखाते हैं, नकली करते हैं। जब आपको जेन्युइनली, जब मैं जाता हूँ, एक पेशेंट बहुत परेशान होता है और उसके ऊपर मैं प्रोब रखता हूँ। पहले नहीं होता था, पहले 10 साल पहले जब मैं पहली बार अल्ट्रासाउंड की मशीन टच की थी तो मुझे नहीं पता था बहुत से पेशेंट को डायग्नोज कैसे किया जाता है। उस समय मेरे पास लैक ऑफ कॉन्फिडेंस था, लेकिन काम करते करते एक्सपीरियंस होते होते मेरे पास कॉन्फिडेंस आया, क्योंकि अब मैं जानता हूँ, किसी पेशेंट को देखता हूँ, उसकी बीमारी को डायग्नोज करता हूँ, डॉक्टर को बताता हूँ, तो उससे जब पेशेंट को हेल्प होती है तो मुझे भी खुशी मिलती है और वही खुशी एक तरह का कॉन्फिडेंस होती है। अगर आपने अपने आप को इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का फंसा हुआ पाया, इसका मतलब है अंदर अंदर दौड़ रहे हैं सुपीरियर बनने के लिए। आपके आसपास ज़रूर कोई ना कोई है जिसके साथ आप कंपेयर कर रहे हैं, उस कंपैरिजन को ख़त्म करिए। दो लोग एक नहीं होते, एक ही क्लास में, एक ही ऑफिस में, एक ही लाइफ में, दो ही दो उम्र के, एक, एक ही उम्र के दो लोग अलग अलग दुनिया से आते हैं। कई जन्मों की एक, एक साधना है, आपने अपने कई जन्मों से निकल करके ये जन्म पाया है जिसमें आपके पास एक बिहेवियर है, एक पैसे का लाइफ है, एक लुक है, जो कुछ भी है। ऐसे ही आपके बगल वाला है। हो सकता है कोई आदमी आपसे दस, पचास, साठ हज़ार रुपये, एक लाख रुपये ज़्यादा कमाता हो, किसी की गाड़ी आपसे बड़ी हो, लेकिन वो सब चीज़ें उसके बहुत कॉम्प्लेक्स एक्टिविटीज़ का रिजल्ट है। तो हमेशा ध्यान दीजिए उन बातों पर जो आपके हाथ में है। सामने वाले की लाइफ के ऊपर आपका कोई जोर नहीं है और इस कंपैरिजन से भी जोर आएगा नहीं, ताकत आएगी नहीं। जोर आएगा उन छोटी-छोटी चीज़ों को देख करके जिसको आप जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, और इसको सीख कर खुश हो जाइए। मैं एक किताब पढ़ता हूँ, अभी आजकल मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक पढ़ रहा हूँ, इफ़ यू बिलीव के नाम से, और उसमें ना हम लोग ऐसी ऐसी बातें डिस्कवर कर रहे हैं जो मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे पता चल गया। उसमें हम लोग स्टीव जॉब्स की बातें सीख रहे हैं, हम लोग जेफ बेजोस की बातें सीख रहे हैं, और वो सब चीज़ें जब मैं शेयर करता हूँ WBX में, BDM में, मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं किसी को शेयर करता हूँ। लोग पढ़ते हैं, जानते हैं, उनको, उनको नेक्स्ट लेवल ऑफ एवोल्यूशन आता है। बट ये सब का रिजल्ट है, एक बायो प्रोडक्ट है, एक तरह का रिस्पेक्ट या जानना। ये एक्टिवली नहीं होता। मुझे किसी से भी जरा सा भी कंपेयर किया आपने, हल्का सा भी कंपेयर किया, वहीं पर इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ जाएगा। अब एक ही तरीका है इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को ख़त्म करने का, और वो है ज़ीरो कंपैरिजन। और अगर कंपैरिजन करने पर सामने वाला आपसे बेहतर है तो बोलिए थैंक गॉड वो बेहतर है। कोई आपको अगर ऐसा महसूस भी कराता है, आपका फैमिली वाला जिसको आप प्यार करते हैं, जिसको आप बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, आप, आपको बोलता है कि नहीं तुम्हें, तुम, तुम कमज़ोर हो, तुम ख़राब हो, तो ये मान लीजिए कि वो आदमी झूठ बोल रहा है, उसको मेरे बारे में कुछ भी नहीं पता। मेरे पेरेंट्स, मेरे दोस्त, मेरे जान पहचान के लोग, जो भी मेरे से कुछ कहता है कि तुम, तुम ख़राब हो किसी चीज़ में, मैं मान लेता हूँ ये आदमी मेरे बारे में कुछ नहीं जानता, क्योंकि मैं एक ज़िंदा चीज़ हूँ, मैं एक लाइव एलिमेंट हूँ। जैसे एक नदी होती है ऐसे मैं हूँ। मैं तो हर रोज़ बदल रहा हूँ, हर को रोज़ मैं कुछ ना कुछ सीख रहा हूँ। वो कैसे आदमी बोल सकता है कि मैं ख़राब हूँ या गंदा हूँ या कमज़ोर हूँ? मेरी, मेरी जो लाइफ है हर रोज़ नई नई चीज़ें मेरे अंदर बरस रही हैं और मेरा ब्रेन बड़ा हो रहा है, एक्सपैंड हो रहा है, और वो किस चीज़ को देख करके बोल रहा है? उसने तो एक छोटे से थॉट को, छोटे से एक्टिविटी को पढ़ करके समझ लिया मुझे। आपने कहानी सुनी होगी, वो अष्टावक्र की कहानी है। अष्टावक्र जब घुसे राजा जनक के महल में, वहाँ पर लोग ब्रह्म के बारे में चर्चा कर रहे थे, गॉड के बारे में चर्चा कर रहे थे और खूब बहस हो रही थी। और जैसे ही अष्टावक्र वहाँ घुसे, अष्टावक्र आठ जगहों से टेढ़े मेढ़े थे। सोचा, थोड़ा सोचिए, उनकी फिजिकल बॉडी से अगर उनका अपना खुद का कॉन्फिडेंस देखते तो कितना कम कॉन्फिडेंस होता, क्योंकि अपने आप को कितना क्रूप, कितना गंदा महसूस कर रहे थे शीशे में देखते तो।
खैर, वो अंदर घुसे और वहाँ पर सारे पंडित पुरोहित जितने भी ज्ञानीजन थे खूब हंसे इनको देख करके, इनकी चाल को देखकर। उसके बाद अष्टवक्र हंसे उनके ऊपर, खूब जोर जोर से हंसे। जनक बोलते हैं वो क्यों हंस रहे हैं, मैं तो जान गया, जनक ने ये सब ऑर्गेनाइज कराया था। लेकिन अष्टवक्र बोला आप किस बात से हंस रहे हैं पहले बताइए, आप कौन हैं और किस बात पे आप हंस रहे हैं? तो अष्टवक्र ने कहा इन लोगों को देख रहे हो तुम, ये ब्रह्म की चर्चा करने आए हैं और ये मेरी चमड़ी देख करके डिसाइड कर रहे हैं कि मैं ब्रह्मज्ञानी हूँ कि नहीं। और इस बात से जनक की आंखें खुल गई। उन्होंने वहीं पर वो मीटिंग ख़त्म कर दी। शास्त्रार्थ चल रहा था ब्रह्म के बारे में, ख़त्म कर दिया। उस दिन से मैंने अपने आप को बताया कि मैं अष्टवक्र हूँ, मेरा दिमाग आठ जगह से टेढ़ा मेढ़ा है, मैं कंफ्यूज्ड हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, मैं किसी लायक नहीं हूँ, बट मैं किसी चीज़ के तो लायक हूँ। कम से कम एक किताब पढ़ने के लायक तो हूँ, मैं एक वीडियो बनाने के लायक तो हूँ, मैं किसी से बात करने के लायक तो हूँ। मेरे पास एक पेशेंट आता है, मैं उसको कुछ न दे सकूँ, कम से कम उसके दो दो प्यारे बोल तो बोल सकता हूँ। और इन सब बातों के लिए अगर कोई मुझे ख़राब महसूस कराता है तो वो आदमी मुझे नहीं जानता, चाहे वो मेरा बाप हो, चाहे मेरी माँ हो, चाहे मेरा भाई, मेरी बीवी, मेरा बच्चा, जो कोई भी हो, अगर वो मेरे बारे में मुझसे ये कहता है कि तुम किसी लायक नहीं हो, एक ऐसी बात बोलता है जिससे मैं कमज़ोर महसूस करता हूँ, नेगेटिव फील करता हूँ, तो वो मेरा कुछ नहीं जानता। He is completely ignorant of me. और ये सच भी है। जब मैं अपने बच्चे को देखता हूँ, अपनी वाइफ को देखता हूँ, तो मुझे उनके अंदर में ढेर सारे पोटेंशियल्स दिखाई देते हैं, मुझे अपने अंदर ढेर सारे पोटेंशियल दिखाई देते हैं। तो मैं कैसे मान लूँ कि कोई आदमी इंफीरियर है? खुद को भी ऐसे ही आप अपने अंदर में हर रोज़ नए नए सरप्राइजेस खोजेंगे, छोटी छोटी खोजें देखें, छोटी छोटी चीज़ें करें, और उसी छोटी छोटी चीज़ों में से एक बीज छोटा सा होता है, उससे पूरा पेड़ नहीं पूरा जंगल बनता है। आपके अंदर में भी ढेर सारे बीज हैं, बस ध्यान रखिए जो लोग आपको बिलीव नहीं करते वो आपके बारे में कुछ नहीं जानते, और किसी को भी जब आपको आपसे बेटर लगे उसको अपना गुरु बना लीजिए, अंदर अंदर मन ही मन में गुरु बना लीजिए और खूब सीखिए, खूब सीखिए। सीखने के लिए हमारे पास ढेर सारे courses हैं, सारे courses ज्वाइन कर लीजिए, मज़ा आएगा आपको। ठीक है, नमस्कार।